नमस्कार दोस्तों, मैं स्टडी विथ राजन से राजन कुमार। यह घटना चक्र जीएस दृष्टि का जो चित्रात्मक प्रस्तुति है, जिसको शॉर्ट रिवीजन के लिए बहुत ही अच्छा बुक है, उसको हम कवर कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं भारतीय संविधान। ये मेरा तीसरा वीडियो है इसका। तो यहाँ पे भाग देखेंगे, भारतीय संविधान में अभी कितने भाग हैं, तो कुछ कुल बाईस भाग है। क्रम वाइज नंबर से देखें तो बाईस भाग है, गिनती कीजिएगा तो पच्चीस हो जाएगा, लेकिन भाग बाईस ही है, याद रखिएगा। चलिए तो यहाँ पे सबसे पहला वाला भाग है, उसमें क्या लिखा है, तो पहला भाग में याद रखना पड़ता है बाईस भाग। अब देखिए बाईस के बाईस भाग याद करना जरूरी नहीं है, लेकिन कौन कौन जरूरी है वो हम आपको बता दे रहे हैं। तो भाग वन में संघ और उसका राज्य क्षेत्र लिखा हुआ है, भाग टू में नागरिकता लिखा है, भाग तीन में मूल अधिकार लिखा है, ठीक, भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिखे हैं, इधर अनुच्छेद लिखा है। तो भाग वन जो संघ और उसका राज्य क्षेत्र उल्लेखित है भाग वन में, वो किस अनुच्छेद में मिलेगा आपको, तो एक से चार में मिलेगा। नागरिकता भाग टू में है तो वो किस अनुच्छेद में मिलेगा, पाँच से ग्यारह मिलेगा। भाग तीन में मूल अधिकार है, किस अनुच्छेद में मिलेगा, बारह से पैंतीस में मिलेगा। भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, किस अनुच्छेद में मिलेगा आपको, छत्तीस से इक्यावन में मिलेगा। ठीक, चलिए आगे हम बढ़ेंगे तो भाग चार के क, इसको बाद में ऐड किया गया है। ठीक, कब, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। मूल कर्तव्य कितने आपको इक्यावन के क में है। ओके, चलिए मूल कर्तव्य की संख्या वर्तमान में ग्यारह, जब संविधान में इसको रखा गया था तो दस था, दो हज़ार दो में इसको एक बढ़ा दिया गया, ग्यारह कर दिया गया। और मूल कर्तव्य जो कहाँ से लिया गया है, रशिया के संविधान से लिया गया है, रशिया से। ठीक है, मूल कर्तव्य जो है स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर इसको भारतीय संविधान में शामिल किया गया, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट आते हैं संघ, भाग पाँच में क्या है, संघ है जो अनुच्छेद बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक मिलेगा। ठीक, इसमें अब भाग पाँच में जो संघ है उसका अध्याय अलग अलग है। अध्याय कितने हैं इसमें, तो इसमें अध्याय भाग पाँच के अंतर्गत जो अध्याय है वो पाँच है। कौन कौन, तो अध्याय वन में क्या मिलेगा आपको, कार्यपालिका के बारे में उल्लेखित है बावन से अठहत्तर के बीच में। ठीक, और दो में संसद है जो नवासी से आपको सॉरी नवासी से लेकर एक सौ बाईस तक मिलेगा संसद के बारे में। उसके बाद भाग तीन जो है उसमें राष्ट्रपति के वित्तीय अधिकार दिए गए हैं एक सौ तेईस में, और एक सौ चौबीस क्या है, अब एक सौ वित्तीय अधिकार एक सौ तेईस, मतलब ये जो है आपको अध्यादेश जारी करने की शक्ति है एक सौ तेईस में। एक सौ भाग चार में सॉरी अध्याय चार में आते हैं, इसमें क्या है, संघीय न्यायपालिका के बारे में उल्लेखित है जो एक सौ चौबीस से लेकर एक सौ सैंतालीस तक है। उसके बाद आपको अध्याय पाँच में भारत के नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक है एक सौ अड़तालीस से एक सौ इक्यावन तक। अब आते हैं भाग छः, तो भाग छः में क्या है, एक सौ आपको बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक अनुच्छेद तक मिलेगा। कौन, भाग छः। भाग छः में क्या है, तो राज्य है। अब इसके भी अध्याय अलग अलग है, तो इसमें देखिए समान बात लिखा गया है एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक। उसके बाद कार्यपालिका एक सौ तिरपन से एक सौ सड़सठ तक। देखिए ये समान बात है ना, कहीं कहीं इस अनुच्छेद में मिल जाएगा, ठीक है, ये नहीं कि एक सौ बावन तिरपन मिले, और उसी समान में से कुछ विशेष आपको छांट के यहाँ पे दिया गया है भाग दो में। तो कार्यपालिका किसमें है? एक सौ तिरपन से एक सौ सड़सठ में, राज्य विधानमंडल एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह में, राज्य के विधायी अधिकार दो सौ तेरह में, यही है राज्यपाल के द्वारा अध्यादेश जारी करने की शक्ति। राज्यों के सर्वोच्च न्यायालय कहाँ है? दो सौ चौदह से दो सौ बत्तीस में, अधीनस्थ न्यायालय दो सौ तैंतीस से दो सौ सैंतीस के बीच में। चलिए भाग सात जो है अब दो सौ अड़तीस अनुच्छेद में है, जो अब निरस्त है। प्रथम अनुसूची के भाग ख में राज्य जो है निरसित है। कहने का मतलब है भाग सात जो है अब क्या है, ये अब इसको हटा दिया गया है। भाग सात है लेकिन इसमें जो अनुच्छेद है उस सबको हटा दिया गया है, निरसित कर दिया गया है। अब देखिए भाग आठ जो है उसमें संघ राज्य क्षेत्र है, कितने हैं, दो किस अनुच्छेद में है, तो दो सौ उनचालीस से दो सौ बयालीस के बीच में बात बात किया जाएगा क्या, तो संघ राज्य क्षेत्र के बारे में। भाग आठ में क्या बात किया गया, संघ राज्य क्षेत्र में केंद्र शासित प्रदेश के बारे में बात किया जाएगा। और भाग नौ में पंचायत के बारे में बात किया जाएगा, जो दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ तैंतालीस के आपको नौ तक है, नौ नहीं नौ तक है, ठीक। और नगर पालिका नौ के क में है, क्या बात किस अनुच्छेद में है, तो दो सौ तैंतालीस के त से लेकर दो सौ चौवालीस के य छ तक, ठीक। और भाग नौ के ख में क्या है, तो सहकारी समिति है, इसको दो सौ तैंतालीस जेड एच से लेकर दो सौ तैंतालीस जेड टी तक शामिल किया गया है। ये सब याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं भाग दस, इसमें क्या अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र के बारे में लिखा गया है, जो दो सौ चौवालीस के से लेकर दो सौ चौवालीस के क तक है। उसका आगे बढ़ते हैं, भाग भाग ग्यारह में क्या है, तो संघ और राज्य क्षेत्र के बीच संबंध है, दो सौ पैंतालीस से लेकर दो सौ आपको तिरसठ तक। इसको भी अध्याय अलग अलग है, तो अध्याय एक जो है दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन वित्तीय संबंध है, प्रशासनिक संबंध दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ, दो सौ तिरसठ में क्या है आप लोग बताइए, तो इसमें जो है आपको हाँ दो सौ तिरसठ में क्या गठन किया जाएगा, तो अंतर्राज्यीय परिषद। कब किया गया था अंतर्राज्यीय परिषद का गठन, तो आपको उन्नीस सौ नब्बे में। किस समिति की सिफारिश पर, तो सहकारिया समिति, सहकारिया समिति की सिफारिश पर। चलिए नेक्स्ट आते हैं, तो प्रशासनिक संबंध दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ तक है। उसके बाद आप आइएगा तो आपको मिलेगा हम्म भाग बारह ही है, तो भाग बारह में क्या है, तो वित्तीय संपत्ति और संविदावाद जो दो सौ चौंसठ से लेकर तीन सौ क तक है। तो भाग बारह वित्तीय संबंध के बारे में बताता है, ये बात याद रखिएगा। अब इसमें भी अध्याय अलग अलग है, तो इसको उतना डिटेल से याद करने की आवश्यकता नहीं है, देख सकते हैं यहाँ पे। चलिए हाँ, संपत्ति का अधिकार किस अनुच्छेद में दिया गया है, तो तीन सौ क में है। मूल अधिकार में पहले था, जिसको हटा के आपको डाल दिया गया यहाँ पे, जो कानून आपको संवैधानिक अधिकार बन गया है क्योंकि संविधान में इसका उल्लेख है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, अब संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार अधिकार ना होकर संवैधानिक अधिकार है, याद रखिएगा, क्योंकि संविधान में इसके बात का उल्लेखित है। नेक्स्ट आते हैं भाग तेरह में क्या है, तो भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम के बारे में उल्लेख है, उतना जरूरत नहीं है इसका, अनुच्छेद तीन सौ एक से तीन सौ सात तक उल्लेखित है, इसका जरूरत उतना नहीं है। भाग चौदह में क्या है, तो तीन सौ आठ से तीन सौ तेईस तक बात है, संघ और राज्य सेवा के अधीन सेवाओं के बारे में उल्लेखित किया है, इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद इसका भी अलग अलग भाग है, तो उसका अध्याय अलग, उसका आपको उतना आवश्यकता नहीं है। चौदह का क इंपॉर्टेंट है, अधिकरण के बारे में उल्लेखित है, जो जो आपको अनुच्छेद तीन सौ तेईस के क से लेकर तेईस के ख तक उल्लेखित है। भाग पंद्रह निर्वाचन, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस क तक है। भाग सोलह में क्या है, कुछ वर्गों के विशेष प्रावधान है जो तीन सौ तीस से लेकर बयालीस तक है। भाग सत्रह में क्या है, राजभाषा है जो तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन है अध्याय, अब इसका भी अलग अलग पार्ट है। चलिए संघ की भाषा क्या है, तो तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ चौवालीस। राज्य की क्षेत्रीय भाषा क्या होगी, तीन सौ पैंतालीस से सैंतालीस है, ठीक है। उसका तीन में क्या है, उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय आदि के भाषा के बारे में उल्लेखित है। उसके बाद भाग चार में आएगा तो विशेष निर्देश है इसमें तीन सौ पचास इक्यावन। तो नीति निर्देशक तत्व जो है भाग चार में उल्लेखित है। उसके अलावा यहाँ पे भी आपको नीति निर्देशक तत्व मिल जाते हैं तीन सौ पचास इक्यावन। चलिए नेक्स्ट आते हैं भाग अठारह आपात उपबंध है तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ छप्पन। भाग उन्नीस आइएगा तो ये प्रकीर्णन है, इसमें तीन सौ इकसठ से तीन सौ सड़सठ है, इसका उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। भाग बीस आइएगा तो संविधान का संशोधन तीन सौ अड़सठ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भाग इक्कीस आइएगा तो अस्थायी संक्रमणशील और विशेष उपबंध तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे, उतना इंपॉर्टेंट है नहीं। भाग बाईस आइएगा तो इसमें है आपको तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पंचानवे संक्षिप्त नाम प्रारंभ हिंदी में प्राकृतिक पाठ और निरसन, ये सब बात लिखा गया है। अब इसमें इतना सारा भाग है, इंपॉर्टेंट कौन है आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे आ जाइए भाग वन, भाग टू, भाग तीन, भाग चार, भाग चार के को, भाग पाँच, उसके बाद भाग छः अध्याय छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आप आ जाइए आपको भाग नौ, भाग नौ के को, नौ के ख, ठीक। उसके बाद भाग आपको ग्यारह, भाग बारह, उसके बाद आप भाग चौदह, चौदह के क, उसके बाद आप पंद्रह, उसके बाद आप सत्रह, उसके बाद में आपको अठारह, उसके बाद बीस। इतना इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे। अब देखिए यहाँ पे भाषाई आयोग समिति भाषा के आधार पर जो राज बना था उसके बारे में यहाँ पे उल्लेखित किया जा रहा है। तो सबसे पहले भाषाई प्रांतीय आयोग बना था कब, तो ये बना था आपको जून उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। अध्यक्ष कौन थे, एस के धर थे। रिपोर्ट सौंपी गई थी दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। इसने अनुशंसा क्या किया था कि राज्यों का गठन प्रशासनिक सुविधा के आधार पर होना चाहिए, न कि भाषाई आधार पर। मतलब भाषा के आधार पर राज्य के गठन की मांग जो की जा रही थी, एस के धर समिति के द्वारा इसको खत आपको नकार दिया गया, कहा गया कि नहीं। उसके बाद जब धर समिति के भाषा के आधार पर राज्य के गठन की, की मांग को नकार दिया, तब J B P J B J J B P Jawaharlal Nehru, Vallabh Bhai Patel, Pattabhi Sitaramayya, तीनों आदमी के अध्यक्षता में समिति बनी थी। नाम सामने आपके। कब बना? दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। इस, इसने अपना रिपोर्ट सौंपा उनचास में, उनचास में, और अनुशंसा किया गया कि भाषा के आधार पर राज्य को गठन करना उचित नहीं है। इन्होंने भी अस्वीकृत कर दिया। उसके बाद बना राज्य पुनर्गठन आयोग। कब बना? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। अध्यक्ष कौन थे? फजल अली थे। सदस्य कौन थे? के एम पणिकर और ए एच एन कुंजरू, हृदय हृदयनाथ कुंजरू। ठीक, रिपोर्ट सौंपी इन्होंने पचपन में, और इसी के आधार पर, इसी रिपोर्ट के अनुशंसा के आधार पर, भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के बात इसने कहा। ठीक, एकमात्र बोले कि एकमात्र आधार भाषा नहीं होना चाहिए, लेकिन भाषा भी आधार होना चाहिए राज्य के गठन का, ये बात यहाँ पे स्वीकार कर ली है। जो पहले जे भी पी और आपको एस के धर समिति के द्वारा नकार दिया गया था, उसको एस के धर समिति के द्वारा अब अब सकार लिया गया। ठीक, चलिए एस के धर नहीं, आपको फजल अली आयोग के द्वारा सकार लिया गया था। इसी के बाद में आपको राज्यों का गठन भाषा के आधार पर होने लगा। अब यहाँ पे आते हैं आंध्र प्रदेश राज्य के गठन के बारे में देख, देखते हैं। तो आंध्र प्रदेश का राज्य का गठन कैसे हुआ? तो ये आपको पुट्टी श्री रामुलु जो गांधीवादी नेता थे, अब छप्पन दिन के हड़ताल के बाद, भूख हड़ताल के बाद इनकी मृत्यु हो गई। उसके बाद आनन फानन में क्या किया गया, आंध्र प्रदेश राज्य का गठन किया गया एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। याद रखिए, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। उसके बाद आते हैं विशेषता क्या है इसका, तो भाषा के आधार पर गठित राज्यों में पहला राज्य था, मतलब भाषा के आधार पर जो गठित राज्य किया गया था उसमें यह पहला था। ठीक है, अब आंध्र प्रदेश राज्य का भी अविभाजन कर दिया गया है दो जून 2014 को, तेलंगाना बना हुआ है। चलिए नेक्स्ट आते हैं विभिन्न राज्यों का गठन जो किया गया उसमें देखते हैं आंध्र प्रदेश कब बना, तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। उसके बाद गुजरात बना एक जन मई आपको उन्नीस सौ साठ ईस्वी में। उसके बाद नागालैंड बना कब, तो एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। हरियाणा बना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। हिमाचल प्रदेश बना पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर में। मेघालय बना इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। मणिपुर बना इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर में। त्रिपुरा बना इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर में। मतलब बहत्तर में कितने राज्य बने? तीन, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, याद रखिएगा, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा। चलिए उसके बाद आपको सिक्किम बने हैं पचहत्तर में, ठीक। उसके बाद मिजोरम बने हैं आपको सतासी में, अरुणाचल प्रदेश सतासी में, गोवा सतासी में। तो तीनों राज्यों को राज्य का दर्जा मिला। पहले केंद्र शासित प्रदेश थे, अब राज्य का दर्जा मिल गया सतासी में, इनको याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ बना एक नवंबर दो हज़ार को, उत्तराखंड नौ नवंबर दो हज़ार को, और आपको झारखंड पंद्रह नवंबर दो हज़ार को, तेलंगाना दो जून दो हज़ार चौदह को, याद रखिएगा। चलिए आगे हम आते हैं नागरिकता के बारे में देखते हैं।
तो यहाँ पे क्या है, नागरिकता का उल्लेख संविधान के भाग किसमें किया गया है? तो ये भाग में दो में किया गया है, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक किया गया है। एकल नागरिकता का प्रावधान भारत में है, दोहरी नागरिकता नहीं है, बल्कि भारत में क्या है, एकल नागरिकता है। ठीक, भारत में दो तरह के लोग हैं, एक नागरिक होंगे, एक विदेशी होंगे, जो मित्र और शत्रु हो सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे नागरिकता के बारे में हो गया। अब आइए, हाँ कुछ महत्वपूर्ण तौर तत्व देखते हैं यहाँ पे। संसद द्वारा नागरिकता के आधार पर विभिन्न विधि द्वारा विनियमित किया जाना उपबंध क्या है? मतलब संसद नागरिकता को बना, नागरिकता के बारे में मतलब अधिनियम कानून बना सकती है। किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? तो अनुच्छेद ग्यारह में है। ये बात याद रखिएगा, अनुच्छेद ग्यारह बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अनुच्छेद ग्यारह ही संसद को शक्ति देता है कि वो नागरिकता के बारे में कानून बना ले। इसी शक्ति के आधार पे आपको 1955 ईस्वी में भारतीय नागरिकता अधिनियम पारित किया गया संसद के द्वारा, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस के तहत मौलिक अधिकार केवल नागरिकों को प्राप्त है, याद रखिएगा। केवल नागरिकों को कौन कौन मौलिक अधिकार प्राप्त है? तो पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस। भारत में नागरिक जन्म से या प्राकृतिक रूप से राष्ट्रपति बनने के योग्य रखते हैं, जबकि केवल जन्म से नागरिक ही राष्ट्रपति बन सकते हैं अमेरिका में। मतलब क्वेश्चन है कि भारत में नागरिक जन्म से या प्राकृतिक रूप से राष्ट्रपति बनने का योग रखते हैं, मतलब उनका जन्म भारत में हो या बाद में भारत के नागरिक होंगे वो भी राष्ट्रपति बन सकते हैं, लेकिन अमेरिका में केवल अमेरिका में जन्मे लोगों को लोग ही राष्ट्रपति बनेंगे, ऐसा बात बोला गया है, याद रखिएगा। दोहरी नागरिकता राज्य के लिए पृथक नागरिकता व्यवस्था को अपनाया गया है अमेरिका और स्विट्जरलैंड में। कहने का मतलब भारत में क्या है, एकल नागरिकता है, ब्रिटेन में भी एकल नागरिकता है, अमेरिका और स्विट्जरलैंड में जाइएगा विश्व का और भी, और भी बहुत सारे देश होंगे जहाँ पे दोहरी नागरिकता है। चलिए उसके बाद हम आते हैं यहाँ पे पाकिस्तान से भारत को आवर्जन करने वाले कुछ व्यक्तियों की, की नागरिकता के अधिकार के बारे में उपबंध है, इसका कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए छः सात आठ छोड़ दीजिएगा, नौ फालतू बहुत है, नहीं पढ़ना चाहिए, पूछता भी नहीं है कभी एग्जाम में। ठीक, चलिए यहाँ पे आते हैं नागरिकों के साथ विदेशियों को भी प्राप्त मूल अधिकार। कौन कौन, मतलब कौन कौन मूल अधिकार हैं जो भारत के नागरिकों के साथ साथ विदेशी को प्राप्त है? तो वहीं पंद्रह सोलह उन्नीस उनतीस तीस को छोड़ के बाकी सब मिल जाएगा। मतलब आपको देखिए चौदह मिल जाएगा, उसके बाद आपको चौदह के बाद देखिए सब कुछ है जो नागरिकों के साथ विदेशियों को भी मूल अधिकार प्राप्त है, ये सब अनुच्छेद है, याद रखिएगा। बस ये याद रखिएगा केवल नागरिकों को कौन प्राप्त है, तो पंद्रह सोलह उन्नीस उनतीस तीस, इसको छोड़ दीजिए, इसका कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए आगे हम बढ़ेंगे। मूल अधिकार कितने हैं? तो कुल छः है। पहले कितना थे? सात थे। संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया था मूल अधिकार से कब? तो आपको बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक। अब आइए मूल अधिकार, तो मूल अधिकार सबसे पहले क्या है? समता का अधिकार चौदह से अठारह में, उसका स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस सौ उनतीस अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस तक, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस तक, सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार उनतीस से तीस तक, संवैधानिक उपचारों का अधिकार बत्तीस में है। अब आइए आगे हम बढ़ते हैं। और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, तो संसद द्वारा राज्यों का निर्माण कर सकती है साधारण बहुमत से। कहने का मतलब है संसद राज्य का निर्माण क्या कर सकती है? साधारण बहुमत से कर सकती है। इसका उल्लेख उल्लेख अनुच्छेद चार में है। साधारण बहुमत में से क्या हुआ कि कुल उपस्थित सदस्य का पचास प्रतिशत, पचास प्रतिशत आधा मत मिल गया, मतलब पचास प्रतिशत से अधिक, मतलब आधा मत मिल गया, नया राज्य बन गया। अब नया राज्य बनने के पहले केंद्र सरकार आपको राज्य सरकार से सिफारिश भी लेती है, ठीक। अब उस अब सहमति राज्य सरकार दे या नहीं दे उससे कोई मतलब नहीं है, अपना नया राज्य बन सकता है। अब कौन से राज्य से सहमति लेंगे? तो जिस जिस राज्य को काट के जिस राज्य का सीमा परिवर्तन किया जा रहा होगा वो राज्य अपना सहमति लेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार है किसको? तो संसद को है। मतलब भारतीय संविधान में भारतीय संघ के अंतर्गत, मतलब भारतीय संघ है, भारत देश है, उसमें कोई राज्य को मिला सकता है किस अनुच्छेद के तहत? तो ये आप कौन मिला सकता है? तो संसद मिला सकता है, ठीक। लोकसभा में संघ राज्य क्षेत्र के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? तो लोकसभा में संघ राज्य केंद्र शासित प्रदेश के लिए आरक्षित सीट बीस है। राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को बनाए गए राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र की संख्या कितनी थी? तो चौदह और सोलह था। आज कितना है? तो अट्ठाईस और सॉरी चौदह और छः था। आज कितना है? अट्ठाईस और आपको आठ है, याद रखिएगा। चलिए अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो है आपको नागरिकता की प्राप्ति एवं अंत, कैसे नागरिकता की प्राप्ति कर सकते हैं, अंत कर सकते हैं? तो भारतीय नागरिकता का आधार क्या होना चाहिए? तो जन्म होना होता है, वंश एवं परंपरा होता है, ठीक है, पंजीकरण होता है, देशीकरण होता है और भूमि अर्जन होता है। इस सब के द्वारा आप नागरिकता प्रदान कर प्राप्त कर सकते हैं। अब भारतीय नागरिकता का लोप कैसे हो जाएगा? तो आप भारतीय नागरिकता का त्याग पत्र कर दीजिएगा, किसी अन्य देश का नागरिकता ले लीजिएगा या सरकार आपको नागरिकता से बाहर कर दे, तो ऐसे आपका नागरिकता लुप्त हो जाएगा। ये सब बात उल्लिखित है। नेक्स्ट आते हैं कुछ और परीक्षा उपयोगी तथ्य है जिसमें भारत में नागरिकों से संबंधित कानून बना सकते हैं, मतलब नागरिकता से संबंधित कानून कौन बनाता है? संसद बनाती है। भारतीय संविधान में नागरिक का उल्लेख किया गया है, तो नागरिकता का उल्लेख किस भाग में है? दो में, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक है। उसको आते हैं भारतीय संविधान नागरिकता प्रदान करता है, एकल नागरिकता, दोहरी नागरिकता भारत में नहीं है, एकल नागरिकता है। अमेरिका में नागरिकता किस प्रकार है? तो दोहरी नागरिकता है। चलिए, भारतीय नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन के अनुसार पंजीकरण द्वारा भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के लिए भारतीय मूल के व्यक्तियों को भारत में कितने दिन रहना होगा? तो सात वर्ष रहना होगा, ठीक। चलिए, अब आते हैं जो नया नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 में आया है, वो लागू कब से है? तो 10 जनवरी 2020 से लागू है, ठीक है। उसमें क्या है? तो नागरिकता किसको किसको देना है? तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश के अल्पसंख्यक लोगों को देना है। और अल्पसंख्यक कौन है? तो हिंदू है, सिख है, बौद्ध है, जैन है, पारसी है, ईसाई है। इन सभी धर्म के व्यक्तियों को नागरिकता दिया जाएगा नागरिकता संशोधन अधिनियम के द्वारा, याद रखिएगा। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट, ये हो गया आपका कुछ और यहाँ पे महत्वपूर्ण तत्व दे दिया है, मूल अधिकार से इंपॉर्टेंट तत्व है, आइए इसको देखते हैं। अनुच्छेद इक्कीस में क्या कहता है कि शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया। कब? तो छियालीसवें संविधान संशोधन दो हज़ार, सॉरी छियालीसवें करें, छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा, ठीक है। प्रेस की स्वतंत्रता निहित है, तो संविधान का अनुच्छेद एक के अनुच्छेद एक के क में मेनका गांधी वाद उन्नीस सौ अठहत्तर संबंधित है। कब? अनुच्छेद अनुच्छेद इक्कीस से संबंधित है, ठीक है। चलिए, सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता के अंग माना जाता है अनुच्छेद पच्चीस के अंतर्गत। मौलिक मौलिक अधिकारों के संरक्षण, संरक्षक कौन करना है? तो मौलिक अधिकारों के संरक्षण कौन है? तो उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों है। चलिए याद रखिएगा। और कुछ अन्य महत्वपूर्ण तत्व है नागरिकता से संबंधित, वो भी हम देख लेते हैं। इसमें क्या है? नागरिकता से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तत्व तो क्या है? तो सबसे पहले अनुच्छेद पाँच, सभी संविधान लागू होने के समय नागरिकता दिया गया, ठीक। अनुच्छेद छः सात आठ ये सब छोड़ दीजिए, कोई जरूरत नहीं। ग्यारह याद रखिएगा, ग्यारह बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। संसद को नागरिकता के संबंध में वित्त विधि बनाने की शक्ति दिया गया है, याद रखिएगा। चलिए छः सात आठ नौ दस आपने देख लीजिए जूम करके, लेकिन छोड़ दीजिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आपके काम का नहीं है। नेक्स्ट आते हैं हम, क्या है? तो मूल अधिकार। मूल अधिकार में आते हैं तो मूल अधिकार जो है आपको अपनाया गया, यूएसए से लिया गया है मूल अधिकार, ठीक है। अब मूल कर्तव्य कहाँ से? तो आपको रूस से लिया गया, सोवियत संघ से। संविधान में उल्लेखित है, भाग भाग कितने में? तो मूल अधिकार भाग कितने में? दो में नहीं बल्कि तीन में है। भाग कितने में? तीन में है। जो अनुच्छेद आपको बारह से पैंतीस के बीच में है, ठीक, बारह से पैंतीस के बीच में है। अब अनुच्छेद चौदह से अठारह क्या है? तो समानता का अधिकार है, समानता का अधिकार है। चलिए अब यहाँ पे भारतीय संविधान में मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में छः है, पहले क्या था? सात था, संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया है, ठीक। तो संविधान में मूल अधिकारों की संख्या जो है उसको देखते हैं। तो फर्स्ट क्या है? तो समानता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह, स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस सौ अनुच्छेद उन्नीस से बाईस, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस और सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद उनतीस तीस, संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस। चलिए अब आगे हम बढ़ेंगे। यहाँ पे अनुच्छेद इक्कीस क्या कहता है? तो इसमें दिया गया है गोविंद बनाम मध्य प्रदेश राज्य, खड़ग सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य, ठीक। इसमें क्या है? इसमें बोला गया कि अनुच्छेद एक के डी जो है भारत के राज्य क्षेत्र में स्वतः अबाध संचरण का अधिकार को अनुच्छेद इक्कीस जीवन का अधिकार से मिलाकर पढ़ने पर एकांत का अधिकार प्राप्त होता है।
ठीक, मतलब सीधे इतना झंझट में पड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक है, यहाँ पे आपको जानना जानना क्या है तो एकांत में निवास करने का अधिकार भी क्या है, आपका मौलिक अधिकार है, जो कहाँ है, किस अनुच्छेद में उल्लिखित है, तो इक्कीस में। दो केस के माध्यम से निर्णय निकला, गोविंद बनाम मध्य प्रदेश राज्य और खड़क सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य। ठीक, चलिए अनुच्छेद इक्कीस क्या कहता है, तो आपका अनुच्छेद इक्कीस कहता है किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैविक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, किस प्रक्रिया, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, जो कहाँ से लिया गया है, जापान से लिया गया है। ठीक है, के अनुसार ही वंचित किया जा सकता है। मतलब कहने का मतलब है कि पहले से अगर विधि बनी है तो उन्हीं उसी अनुसार किसी व्यक्ति को सजा दिया जाएगा, नया विधि बनाकर पुराने दोष के लिए आपको सजा नहीं दिया जाएगा। जो पहले से विधि प्रचलित है तो उसी के अनुसार सजा दिया जाएगा। ठीक, चलिए अब आते हैं प्रमुख संबंधित वाद क्या है, तो अनुच्छेद आपको एस एक के गोपालन बनाम मद्रास राज्य उन्नीस सौ पचास, मेनका गांधी बनाम भारत संघ उन्नीस सौ अठहत्तर। इसमें क्या क्या आ गया है, प्राण एवं दैविक स्वतंत्रता को की उचित एवं न्यायपूर्वक मामले के आधार पर रोक संभव। कहने का मतलब ये जो आपका प्राण और दैहिक स्वतंत्रता जो मिला है आपको, इसको इस पर रोक भी लगाया जा सकता है जब उसका क्या होता है आपको आवश्यकता पड़ता है। तो आगे क्या है, प्रमुख अन्य प्रमुख अधिकार, अन्य प्रमुख अधिकार जो है, तो है उसमें क्या है, अनुच्छेद इक्कीस के तहत अन्य प्रमुख आपका अधिकार है, उसमें क्या क्या है याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो एकांत कारावास के विरुद्ध अधिकार, मतलब आपको जेल में अकेला बंद नहीं किया जाएगा। ठीक, फांसी के विलंब के विरुद्ध अधिकार, ये भी आपका अनुच्छेद इक्कीस के तहत जीवन का अधिकार है। अभिरक्षा में हिंसा के विरुद्ध अधिकार, मतलब आप पुलिस के कस्टडी में है, वहाँ पे आपको मारा पीटा जा रहा है तो उसके विरुद्ध भी आपको अधिकार है। कार्य क्षेत्र पर महिलाओं के लैंगिक उत्पीड़न के विरुद्ध अधिकार, प्रतिष्ठा का अधिकार, अच्छी सड़क का अधिकार, मतलब सड़क आपका टूटा फूटा है तो केस कर सकते हैं कि आपके जीवन का अधिकार के साथ उल्लंघन किया जा रहा है। ठीक, पैर में डंडा बेड़ी डालने का के विरुद्ध अधिकार, ये भी आपका मौलिक अनुच्छेद इक्कीस के तहत जीवन का अधिकार ही आता है। शीघ्र विचारण का अधिकार, मतलब शीघ्र विचारण का अधिकार मतलब कोई केस उस चल रहा है आप पे तो सुन, जल्दी सुनवाई किया जाए, वो भी आपका जीवन का अधिकार ही है। ठीक है, प्रमुख अधिकार। अब आइए जीवन साथी चुनने का अधिकार अनुच्छेद इक्कीस और उन्नीस दोनों का भाग है। ठीक है, गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार में गरिमापूर्ण ढंग से मृत्यु का अधिकार भी शामिल है, मतलब आप जीवन जीना चाहते हैं गरिमापूर्ण तो गरिमापूर्ण मृत्यु भी चाहिए, मतलब आपको सार्वजनिक जगह पर फांसी नहीं दिया जा सकता है। या आपको आ, आ, क्या कहते हैं, आपको कोई भी आ, मतलब ऐसा आपको मृत्यु दिया जाए जो आपको अच्छा नहीं लगे, ढंग से नहीं लगे, वो भी उचित नहीं है। ठीक है, चलिए आज आगे आते हैं हम लोग। कुछ अन्य जो जीवन का अधिकार है उसमें ये बहुत अच्छा सजा कर लिखा है। निजता का अधिकार भी आपका जीवन का अधिकार के तहत ही आता है। महिलाओं का शालीनता तथा गरिमा से जीवन का अधिकार भी जीवन का अधिकार के तहत ही आता है। ठीक, उसके बाद स्वास्थ्य का अधिकार भी जीवन का अधिकार आता होता है। एक चिकित्सक द्वारा घायल को चिकित्सीय सहायता करना भी जीवन का अधिकार है। स्वच्छ पर्यावरण, प्रदूषण रहित जल वायु में जाने का अधिकार एवं हानिकारक उद्योगों के विरुद्ध अधिकार जीवन का अधिकार होता है, ठीक। उसके अलावा विदेशी यात्रा का अधिकार जीवन का अधिकार है, आश्रय का अधिकार जीवन का अधिकार, राज्य के बाहर न जाने का अधिकार जीवन का अधिकार है, निःशुल्क कानूनी सहायता देने का अधिकार आपको जीवन का अधिकार है। तो इतना सारा जीवन का अधिकार में आता है, ठीक। अब ये भाग चार के अनुच्छेद पैंतालीस से संबंधित, अब देखिए भाग चार जो ये हो गया आपका, ये नीति निर्देश के बारे में उल्लेखित किया गया है। तो इसमें देखिए क्या है, आपको बता रहे हैं। भाग चार में क्या है, अनुच्छेद पैंतालीस क्या कहता है, छः वर्ष से चौदह वर्ष की उम्र तक निःशुल्क शिक्षा का अधिकार दिया गया था किसमें, अनुच्छेद पैंतीस में, जो नीति निर्देश तत्व का पाठ है। लेकिन छियालीसवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा इसमें संशोधन करके कहाँ डाल दिया गया, तो अनुच्छेद इक्कीस में डाल दिया गया। इसको बोला गया छः से चौदह, वही बात यहाँ पे अब कहाँ लिख दिया गया, मौलिक मूल अधिकार में लिख दिया गया जो नीति निर्देश तत्व में शामिल था। क्या लिखा गया, तो छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों का निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा सरकार, ठीक है। और फिर इसी बात को आपको मौलिक कर्तव्य में जोड़ दिया गया। मूल कर्तव्य क्या होगा, तो यह हर भारतीय का कर्तव्य है कि वो अपने बच्चों को, चाहे वह उसके माता पिता हो या अभिभावक हो, छः से चौदह वर्ष तक की उम्र में शिक्षा प्रदान करेंगे। मतलब नीति निर्देश में जिसमें राज्य को आदेश दिया गया था कि बच्चों को शिक्षा दीजिए, तो सरकार जो था उसको लागू करने के लिए आपको मूल कर्तव्य और मूल अधिकार में डाल दिया। सरकार का मूल कर्तव्य शिक्षा देगी, और अभिभावक का मूल कर्तव्य है कि वह स्कूल भेजेगा, ठीक है। मतलब सरकार शिक्षा देगी, अभिभावक भेजबे नहीं करेंगे स्कूल, तो शिक्षा कैसे मिलेगा। इसीलिए आपको मूल कर्तव्य और मूल अधिकार दोनों में इसको शामिल कर लिया गया, ठीक, याद रखिएगा। चलिए अब आते हैं हम लोग, इतना सारा हो गया। अब आइए समानता का अधिकार, तो उनसे चौदह क्या कहता है, समानता का अधिकार बोला गया है, जिसमें विधि के समक्ष समानता और विधियों का समान संरक्षण की बात की गई है। अब देखिए विधि के समक्ष समानता, विधियों का समान संरक्षण, विधि के समक्ष समानता जो है ब्रिटेन से लिया गया है, विधि का समान संरक्षण अमेरिका से लिया गया है। विधि के समक्ष समानता क्या होता है, सभी व्यक्ति संविधान के नज़र में बराबर हैं, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। लेकिन ये कहता है कि युक्ति युक्त भेदभाव किया जा सकता है, जरूरत पड़ने पर भेदभाव किया जा सकता है, ठीक है। तो विधि के समक्ष समानता जो है नकारात्मक है, विधियों का समान संरक्षण सकारात्मक है, याद रखिएगा, क्योंकि इसमें आपको उचित भेदभाव का आदेश देता है जो सकारात्मक है। मान लीजिए पिछड़े वर्ग के लोग हैं या जिन जो समाज में स्थिति ठीक नहीं है तो उनको आरक्षण दे दिया जाए, तो ये आपको एक सकारात्मक देता है जो विकास की तरफ ले जाएगा, लेकिन ये नकारात्मक भाव प्रदान करता है। चलिए अब उपाधियों का अंत समानता का अधिकार में चौदह हो गया। अब आइए पंद्रह, तो पंद्रह क्या कहता है, अनुच्छेद पंद्रह कहता है धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर विभेद किया जा सकता है, ठीक, सॉरी विभेद पर प्रतिषेध, मतलब ये जितने बात यहाँ पे लिखे गए हैं, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान, ये सब याद रखिएगा। पांचों पांचों के आधार पर आप भेदभाव नहीं कर सकते हैं, ठीक है। निवास स्थान नहीं लिखा गया है कहीं, तो निवेश निवास स्थान पर भेदभाव किया जा सकता है। जैसे कोई नौकरी आता है तो वहाँ पे कर लिख दिया जाता है कि बिहार राज्य या झारखंड राज्य के मूल निवासी आपको होना चाहिए, तभी ये नौकरी दिया जाएगा।
तो वहाँ पर भारतीय संविधान का उल्लंघन नहीं हो रहा है क्योंकि संविधान में उसका मनाही नहीं किया गया है, ठीक है। जन्म स्थान के आधार पर मनाही किया गया है। अब आपका जन्म बिहार में हुआ है, आप झारखंड निवासी निवासी हो गए झारखंड के, अब आपके साथ भेदभाव किया जाएगा तो ये मौलिक मूल अधिकार का उल्लंघन होगा, ठीक। अनुच्छेद सोलह आते हैं तो लोक नियोजन के विषय के अवसर की समानता इसमें बोला गया है, ठीक है। उसका अनुच्छेद सत्रह आते हैं तो अस्पृश्यता यानी छुआछूत का अंत की बात की गई है। उसका अनुच्छेद उन्नीस आते हैं तो इसमें अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सहित कुल छः प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है, ठीक है। अनुच्छेद उन्नीस में क्या किया गया है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सहित कुल छः प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है। कौन कौन है तो देखिए छः प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई थी, ठीक। आगे हम बता देंगे उसको। तो स्वतंत्रता के अधिकार के तहत आपको सबसे पहले क्या अनुच्छेद उन्नीस है जिसमें आपको अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात की गई है, ठीक है। अनुच्छेद बाईस क्या है, गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण की बात की गई है। अनुच्छेद बीस क्या है, अपराधों के लिए दोषसिद्धि के संबंध में संरक्षण की बात की गई है। और इक्कीस पर हम विस्तृत चर्चा कर चुके हैं जिसमें प्राण एवं दैविक स्वतंत्रता की बात की गई है। अब आइए अनुच्छेद उन्नीस जो है एक एक को, जिसमें वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात की गई है, दिख रहा है, ठीक है। और एक एक ख में क्या है, वृत्ति, व्यापार और कारोबार करने की स्वतंत्रता की बात की गई है, ठीक। और आपको सॉरी ख झ हो गया, इधर से आइए, क में क्या है, वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। ख में क्या है, शांतिपूर्वक निरायुध सम्मेलन की स्वतंत्रता की बात की गई है। उसके बाद आते हैं ग में, तो संगम और संघ बनाने की स्वतंत्रता की बात की गई है। और उसके बाद आते हैं घ में, तो इसमें राज क्षेत्र में स्वतः अबाध संचरण की बात की गई है। अनुच्छेद अंग में आते हैं तो राज्य के किसी भाग में निवास करने एवं बसने की स्वतंत्रता की बात की गई है। और झ में, छ में देखते हैं तो वृत्ति में व्यापार करने का अधिकार है, मतलब आपको व्यक्ति की स्वतंत्रता है, एक जगह जमा हो सकते हैं, ठीक है। कैसे, तो शांतिपूर्ण जमा हो सकते हैं बिना हथियार लिए हुए, ये नहीं कि हथियार लेने के लेके जमा हो रहे हैं वैसा नहीं करना है, बिना हथियार लेके शांतिपूर्ण जमा हो सकते हैं। उसके बाद वहाँ पे जमा होकर अपना संघ बना सकते हैं। संघ बनाइए तो संघ के प्रचार करने के लिए कहीं कहीं जाकर घूम लीजिए, घूम सकते हैं पूरे देश में। एक याद करने के लिए कर्म बता रहे हैं, आप घूम सकते हैं तो आराम से कहीं जाइएगा तो आपको पैसा गर्ज पड़ेगा तो व्यवसाय कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कहीं जाइएगा घूमने के लिए, जगह पसंद आ गया तो बस जाइए, आप बस गए तो व्यवसाय शुरू कीजिए। मतलब अब आके व्यक्ति की स्वतंत्रता है आपके पास, भाषण दीजिएगा तो कुछ लोग क्या हो जाएंगे, इकट्ठा हो जाएगा। देखिए समझा रहे हैं इसको, वाक्य अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, मतलब कहीं भाषण दीजिएगा तो कुछ लोग जमा हो जाएंगे, तो जमा हो गए, और जमा हो जाइएगा तो संघ बना लीजिएगा, चलिए संगठन बना लीजिए, संघ बना लीजिएगा, संघ के प्रचार करने के लिए कहीं घूमने जाइएगा, ठीक है। और घूमने जाइएगा, जगह पसंद आया तो बस जाइएगा, बस जाइएगा तो व्यवसाय शुरू कर लीजिएगा। ऐसे कर्म करके याद रखिएगा। चलिए आते हैं हम शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये बोला गया कहाँ पे, तो अनुच्छेद तेईस में बोला गया मानव दुर्व्यापार, दुर्व्यापार, मानव दुर्व्यापार और बलात्कार पर प्रतिबंध है इसमें, मतलब मानव का व्यापार नहीं कर सकते हैं, बलात्कार किसी व्यक्ति से नहीं करा सकते हैं, मतलब बिना पैसा दिए हुए जबरदस्ती श्रम नहीं करा सकते हैं। अनुच्छेद चौबीस क्या कहते हैं, चौबीस वर्ष से कम, सॉरी चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कारखानों आदि में नियोजन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अनुच्छेद चौदह बच्चों से संबंधित है। अनुच्छेद पंद्रह आपको मानव, पूरा मानव, बच्चों से लेकर सबसे संबंधित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग, संपत्ति का अधिकार जो अब क्या किया गया, हटा दिया गया था। तो पूर्व स्थिति क्या था, मूल अधिकार संविधान का अनुच्छेद एक के चौ में था और इकतीस, अनुच्छेद इकतीस में भी था, दोनों जगह उल्लेखित था। वर्तमान क्या है, यह विधिक अधिकार और है जो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ के क में उल्लेखित है, ठीक है। और संबंधित संविधान संशोधन कौन किए गए थे, तो चौबीस चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसको आपको मूल अधिकार से हटाकर विधि अधिकार में शामिल कर लिया गया। चलिए आते हैं उच्चतम न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, उच्चतम या उच्च न्यायालय द्वारा जारी रिट। उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद बत्तीस के तहत रिट जारी करता है और उच्च न्यायालय जो होता है अनुच्छेद आपको 226 के तहत रिट जारी करता है, याद रखिएगा। अब रिट में क्या क्या बात किया गया है, तो बंदी प्रत्यक्षीकरण, परामर्श, परामा, परामादेश, उत्प्रेषण, प्रति, प्रतिपेषण, प्रतिषेध, प्रतिषेध अधिकार परीक्षा, याद रखिएगा, ठीक है। तो बंदी पर प्रत्यक्षीकरण होता है वो नागरिक और सरकार दोनों के विरुद्ध जारी किया जाता है। परामर्श केवल सरकार, सरकारी व्यक्ति के विरुद्ध जारी किया जाता है, ठीक है। अधिकार परीक्षा ये भी आपको सरकारी व्यक्ति के विरुद्ध ही जारी किया जाता है, याद रखिएगा। इस सब का इंग्लिश नाम भी याद रखिएगा, इसका इंग्लिश नाम भी याद रखिएगा, आपके लिए जरूरी है। चलिए आगे हम आते हैं, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो है अनुच्छेद 25 में है। क्या बोला गया है, प्रत्येक व्यक्ति को धर्म का प्रचार करने का अधिकार है। छब्बीस क्या कहता है, धार्मिक कार्यों के प्रबंधन का अधिकार है। प्रचार कीजिए, प्रबंधन कीजिए, प्रबंधन के साथ साथ क्या कीजिएगा, आप उसको चलाने के लिए पैसा जमा कर लीजिए, ठीक है। तो विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता, मतलब आप कर इकट्ठा कर सकते हैं, ठीक। और अगर कोई व्यक्ति आपके धर्म में शामिल नहीं हो रहा है तो उसको जबरदस्ती शामिल नहीं कर सकते हैं, मतलब वो स्वतंत्र है, शामिल हो या नहीं हो। तो अनुच्छेद अट्ठाईस क्या कहता है, कुछ शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता। मान लीजिए स्कूल में प्रार्थना होते हैं तो किसी व्यक्ति को प्रार्थना करने का मन नहीं है, वो अपने धर्म का उल्लंघन मानता है तो हट सकता है, साइड हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। डी ए वी स्कूल है, वहाँ पे हॉर्न होता है तो जो जिनको हॉर्न अच्छा नहीं लगेगा वो हट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वो आपको मौलिक अधिकार के तहत उनको धार्मिक स्वतंत्रता के तहत वो बात प्रदान की गई है, ठीक। चलिए अब आते हैं सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार, ये बोला गया अनुच्छेद उनतीस में। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण सुरक्षा संबंधी अधिकार इसमें बात बोला गया है, ठीक है। और अल्पसंख्यक वर्ग जो है अपने हित के संरक्षण के लिए अनुच्छेद उनतीस के तहत सांस्कृतिक और शिक्षण संस्था खोल सकते हैं, ठीक। अनुच्छेद तीस क्या कहता है, शिक्षा संस्थाओं की स्थापना प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार है, है कि नहीं है। चलिए तो अनुच्छेद उनतीस क्या कहता है कि अल्पसंख्यक वर्ग अपने संरक्षण सुरक्षा संबंधी अधिकार इसमें उनका उल्लेखित है, मतलब अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण सुरक्षा आदि अधिकार इसमें दिया गया है। और तीस क्या कहता है, तो अपने अधिकार के लिए, हितों के संरक्षण के लिए, सुरक्षा के लिए शिक्षण संस्था खोल सकते हैं, प्रशासन कर सकते हैं, इस सब के बारे में दिया गया है, ठीक। चलिए उसके बाद हम आते हैं आपातकाल, आपातकाल में क्या होता है तो मूल अधिकार का निलंबन, निलंबन होता है। तो अनुच्छेद जो तीन सौ अंठावन है उसमें क्या होता है कि जैसे आपातकाल लागू होगा तो अनुच्छेद तीन सौ अंठावन के तहत अनुच्छेद जो उन्नीस है वो स्वतः खत्म हो जाएंगे। लेकिन अनुच्छेद मतलब कहता है, अनुच्छेद तीन सौ अंठावन क्या कहता है कि आपातकाल लागू होने की होते ही, ठीक है, क्या होंगे, कौन सा आपातकाल, कौन सा आपातकाल की बात करता है, तो ये आपको राष्ट्रीय आपातकाल की बात करता है, ठीक है। तो राष्ट्रीय आपातकाल लागू होते ही अनुच्छेद उन्नीस खत्म हो जाएंगे। यह बात कहाँ पे है, तो अनुच्छेद तीन सौ अंठावन में।